जैसा कि आप साथ जानते हैं कि यहाँ पर आज जो है शराब से नजात का मुफ कैंप मुफद आरों मुटिशिवीर का हमने यहाँ पर आयोजन किया है इसमें जैसा कि आप जानते हैं कि शराब एक ऐसी चीज है जिसको कोई समाज में सही नहीं समझा गया हम सब जो पड़े लिखे हैं वो लोग समझ सकते हैं कि इसलाम में शराब हराम लेकिन इसके बाजूद लोग कीते हैं दूसरा है कि हमारा जो दस्तूर है हमारा जो संविधान है उसमें फुद यह लिखा था कि जो शासा ने उसको यह खोशिश करना चाहिए कि सारे देश में शराब और सारी जो नशावा चीज़े उसकर बंदी हो लेकिन मुश्किल यह है कि अभी तक यह बंदी हुई नहीं है इसलिए जो लोग है वो इसमें उक्तिला हो जाते हैं अभी सरकार ने खायदा लाई है कि गौव में अगर पचास फीसद से ज्यादा औरते अगर चाहती है कि गौव में शराब ना हो तो वो गाव में शराब पर बंदी लाई जा सकती है लेकि यह होता नहीं है तब तक हम में जो लोग समझदार हैं उनकी यह जिम्मेदारी है कि अपने आपको भी शराब से बचाएं और अपने विश्टेदार जो शराब में की पीमा शराब पीने में मुक्तिला हो गए हैं उनको जो है इसकी आदस से छुड़ाएं इसलिए हमने और अवरंगाबाद में और पर करी ये यह हउस्पिटल नहीं है यह कोई सहंस्था के जरेए चलाया नहीं जाता है बलके एक एक प्राइवेट हॉस्पिटल लैकिन हम सब जानते हैं कि हम जहां भी रहते हैं जिस समाझ में रहते हैं उसका भी हम पर कुछ है अभाँ होता कि मुझेए कि पूसके दूसरे की मदद करना कीड़ Yeti यह कुछ साल में का मश्का यह जो जयुआ को म। जो लोग फीस डेकर नहीं आ सकते हैं यह गरीब हैं उनके लिए हम लोग हर महिने में एक मातवा किसी ना किसी जगाया पर ऐसा शराब से नाजात का मुष्ट कैंपनेज करते हैं तो उसी सिलसिलें की एक कड़ी है दूसरी बात यह है कि शराब क्या है शराब से क्या होता है शराब से क्या नुक्सान होता है मैं समझता हूं कि मुझसे ज्यादा तो आप लोग ज्यादा अच्छी तरह से जानते हैं हम लोगों ने या तो किताबों में पड़ा है या यह कि आपके जैसे जो परेशान लोगा है पेशन्ट कि उनके रिष्टेदार उन्हों ने हमको जो सुनाया है वो हम आप तो सुनाते हैं लेकिन आप लोग खुद तो इसको गुगच चुके हैं आपके खांदान में धर में जो परिशानी होती है वो सब अच्छी तरह आप वाख हो और यह कि शराब पीने से लिवर खराब होता है हाजमा सही नहीं होता है जो सामान जो दिमाग की काम करने की शक्ति है वो कम हो जाती है दिमाग आदमी को भूल चुक होने लगती है या पागलपन हो सकता है यह सब इसके असरात है लोग यह एड़ोटिजमेंट किया जाता है कि दारुपी कि आदमी की शक्ति बढ़ जाती पर पहले तो आप लोगो ने यह करना है कि यहा पर पीछे हमारे वॉलेटेर्स बैठेंगे आप उनके पास जाके नोनी कराना है जो पेशन्ट आये हैं उन्होंने उनके खुद के नाम की नोनी कराना है और जो पेशन्ट नहीं आये सिर्फ रिष्टेदार आये तो वो लोगोंने भी फॉर्म भरना है उसमें यह लिखा हूँ आए कि मैं अपनी राजी खुशी से शराप छोड़ने के लिए तैयार हूं और यह गोली के उपर अगर मैं शराप प्योंगा तो मेरे को उल्टी होंगी और पेट दुखिंगा और सीरियस हो सकता अगर सही इलाज ने करा है नाते वाइक कभी वैसे कंसेंट है कि मीस होता राजी मर्जी ने गोड़ा के ते यह चावर दारू किला पेशन् अगरा लगते वो कौनसी दवा गोली इंजेक्शन है वो हमारा जो काघज है उस पे सब लिखा हुआ है कुछ गोली दवा जो हमारे पास अवेलेबल है जो हमको सैंपल्स दिये कुछ मेडिकल कंपनी वालोंने फ्री में वह हम आपको फ्री में देंगे जो दवाइं हमारे जिन्देगी पर आपके पेट में रहेगी जो पेशन्ट बोली खाएंगे और जाहर है कि उसके उपर जब आप पिएंगे तो इसको उल्टी होंगे तो आपको तयार रहना चाहिए कि भाई इसके बाद अगर कोई दोस्त आपको बोला रहे तो ने समालना तो मैं दारूपी आपको बोलने का और फेंदारूपीन शुरूप करने तो ऐसा करेंगे तो यह हो सकते हैं तो ऐसा करना है एक बाद तो यह हैं दूसरी बाद जो पेशन्ट नहीं आया जिनके सिर्फ रिष्टदार आजान कर चना है आते वाई के उनके लिए यहां पर लिखा हुआ है बोल् पेशन्ट के रिष्टेदार है उनके लिए यहां पर है तो वो लोगों ने पहले फॉर्म भरने के बाद यहां पर आकर बताना है यह मैं जो है डॉक्तर हम दोनों में से को एक आपको बताएंगे कि उनको पैसे दवा गोली देना है यह जो इलाज है अभी तो हम सिर्फ आपने बैना हमने जो पॉंपलेट बाते है उर्दू में और मराथी में आपने उसको देखा है कि उसको पर लिखे कि अगली जो विजिट है यहां पर हमारी हर महीने में मैने का चौथा है शनिवार है उसको हम यहां विजिट देंगे डॉक्टर आरे हुसेन के दवा खाना जो पेशन्ट खुद आये हैं उनको जो मैने की दवा है उसका खास जादा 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 अड़ाई साव से तीन सो रुपिय हो गए और जो पेशन्ट नहीं आये हैं उनके रिष्टेदारों को कम से कम एक साथ सी रुपिय की दवाएं लगें तो और यह जो इलाज है आपक लिए दावा गोले देना पड़ता है जिससे आएसता आशता आशता करके उसको दारों की जो यार आए जो कम है आदि आज यह है कि पेशन्ट जब शराप के जब शिविर रहा तो तीन सो पेशन्ट आदे लेकिन जब पहली विजिट रही तो उसमें पचास ही लोग आते औ लेकिन होता ही है कि लोग कुरित्र इलाज ने करा तो आप लोग अगर यह चाहते कि पेशन्ट की सव टक्के आपको फायदा हो तो आपको कम से कम साल भर तक इलाज कराना चाहिए जरूरत पड़े तो और भी करा सकते लेकिन आपको यह करना पड़ेगा अगर आप दिल से इरादा करके अगर आप पेशन्ट की दारू चुडाने के लिए अगर आपका पक्का इरादा है और आप मेडिसिन्स वगर आप बराबर देंगे तो इंशाल्ला आपकी शराब बिल्कुल छुटेंगे दूसरा है कि शराब पीने के पाद आपके घर में जो शैतान या शैत उगर आपके पास लाएंगे उसरुक्त आपने उसको है कि पेशन्ट ने शराब है उसको क्या तक्लीफ होती या क्या दवागो लैं देना है उससाब से अगर आपने दावागोोलियं दिए तो पेशन्ट की उल्टिवगरा रूख जा तो यह दर बढ़त जाता कि में अभी तो फिर वो पीधान तो यह सब आपको करना है इसके बाद भी जो है आपके दिल में क्या डाउट्स है क्या है वो पर इसके बाद डॉक्टर शेंडे साब पोलें उसके बाद भी आपके दिल में क्योट्र ओगर रहे पूच सकते हैं